Hello friends, welcome back to our channel. आज मैं फिर से आपके साथ यहाँ पे एक blouse design शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए, ये जो ब्लाउज मैं आपके लिए बता रही हूँ, ये ब्लाउज है हमारा सिल्क साड़ी में ये ब्लाउज आते हैं। इस तरह का Blouse Design है ये। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है इसका बॉर्डर दे रखा है और यहाँ पे कपड़ा जो है हमारा, तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो कपड़ा है हमारा ये कम है क्योंकि हम प्लस साइज़ में ब्लाउज बना रहे हैं, तो ये जो कपड़ा है हमारा कम पड़ेगा ब्लाउज बनाने के लिए। तो हमने यहाँ पे कंट्रास्ट फैब्रिक यूज़ किया है। ये फैब्रिक हमने यूज़ किया है इस तरह का, देखिए ये भी सिल्क में फैब्रिक है क्योंकि इसकी हम स्लीव्स बनाएंगे और इसका हम बॉडी बनाएंगे और इन दोनों को मिक्स मैच करके हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो इन दोनों के लिए मैंने अलग अलग लाइनिंग लिया है। इसके लिए मैंने ये वाली लाइनिंग लिया है और ये वाली लाइनिंग हमने लिया है स्लीव्स के लिए। तो अब हम इसकी Cutting शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये जो लाइनिंग है इसको हमने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। अब हम इसको चार तरह फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। इसमें हमको निशान लगाना है। जो ब्लाउज बना रही हूँ इस ब्लाउज का साइज है, जो इसका सीना है वो है 41 इंच। तो 41 इंच का वन फोर्थ हम कर लेंगे तो वो हमारा आएगा लगभग सवा दस इंच। तो सवा दस इंच हम यहाँ पे इस तरह से देखिए सवा दस इंच हमने ले लिया। दो इंच आप मार्जिन ले लेंगे, दो से ढाई इंच हम यहाँ पे मार्जिन ले लेंगे। मैं ढाई इंच मार्जिन यहाँ पे रख रही हूँ। तो इस हिसाब से जो हम Cutting करेंगे वो हमारी Cutting होगी लगभग तेरह इंच पे। तो हम यहाँ पे Cutting करना शुरू करते हैं। तो ये देखिए इसका जो हमने फोल्ड किया है तो हमारी लंबाई आ रही है। ऊपर वाला पल्ला ये हमारा बैक पार्ट है जिसकी लेंथ है हमारी साढ़े पंद्रह इंच और नीचे वाला पल्ला हमारा फ्रंट पार्ट है जिसकी लेंथ है हमारी साढ़े सोलह इंच। तो अब हम इसमें कंधा और गला कट करते हैं। तो हमने ऊपर से कंधा लेना है। डीप नेक का ब्लाउज है ये, इसलिए हम कंधा ज़्यादा चौड़ा नहीं बनाएंगे। तो यहाँ पे जो कंधा मैं बना रही हूँ वो बना रही हूँ लगभग छः इंच पर। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे छः इंच पर निशान लगाना है। आर्म होल हम ले लेंगे साढ़े छः इंच पर। तो हमने यहाँ पे आर्म होल साढ़े छः इंच पर ड्रॉ कर दिया। ये Cutting हमको करनी है। अब यहाँ से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे और इसको जो है मिला देंगे। तो ये हमारा निशान रेडी है। अब हम इसको पहले कट कर लेते हैं, उसके बाद हम गले की Cutting करेंगे। अब हम ऊपर से अलग-अलग कर लेते हैं।
दोनों पार्ट हमारा अलग अलग हो गया है। अब हम यहाँ पे Cutting करेंगे बैक पार्ट की नेक की। तो बैक पार्ट में हम ले लेते हैं, कंधे का निशान लेते हैं ऊपर से गले का ढाई इंच पर, और उसके बाद डीपनेस हम ले लेते हैं। डीप यहाँ से हम ले ले रहे हैं लगभग ग्यारह इंच, क्योंकि मैं यहाँ पे वी शेप में नेक दे रही हूँ तो मैं यहाँ पे ग्यारह इंच पर निशान लगाऊंगी और थोड़ा सा जो है ब्रॉड देते हुए हम इसको इस तरह से निशान लगा लेंगे। आप चाहें तो और भी ज़्यादा ब्रॉड दे सकते हैं, मैं थोड़ा ब्रॉड दे रही हूँ। और इसको भी हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए बैक पार्ट हमारा Cutting हो गया है। अब हम फ्रंट पार्ट भी कट कर लेंगे। तो फ्रंट पार्ट में सबसे पहले Cutting होती है वो होती है आर्म होल की गहराई की। तो इसकी हम पहले निशान लगा लेते हैं। इस तरह से आर्म होल की गहराई का हमने निशान लगा लिया। अब हम गले का निशान लगा लेंगे ऊपर से ढाई इंच, और आगे से जो है गहराई हम दे देंगे। इस तरह से हम आगे गहराई दे देंगे लगभग सात इंच पर। फ्रंट में हम इसको गोल गला बना रहे हैं तो हम पहले इसको एक चौकोर बॉक्स बनाएंगे और इसको हम इस तरीके से गोल कर देंगे। तो ये हमारा फ्रंट भी Cutting हो जाएगा। आगे के पल्ले को हम दोनों पार्ट को अलग अलग कर देंगे क्योंकि मैं यहाँ पे फ्रंट ओपन बता रही हूँ ये ब्लाउज। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको कट कर लिया। अब हमें सिंपल क्या करना है, आपको ये जो हमने फैब्रिक लिया था इस पे इन दोनों पार्ट्स को कट कर लेना है। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट कट कर लेंगे, जिसके लिए हम फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने डबल फोल्ड इस कपड़े को किया है। जितनी हमको चौड़ाई चाहिए उतना हमने फोल्ड करके इस बैक पार्ट को रख लिया है। यहाँ पर मैं यहाँ पर जो हम मेन फैब्रिक है इसको हम अपनी लाइनिंग से एक डेढ़ इंच बड़ा कट करेंगे, ताकि जो है हम इस कपड़े को ऊपर फोल्ड करके तुड़पाई के लिए कर लेंगे। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमने जो है बैक पार्ट को देखिए कट कर लिया। ये हमने बड़ा कट किया है। मैं मैक्सिमम जो है मेन फैब्रिक को थोड़ा बड़ा रखती हूँ। इसे हम इस तरह फोल्ड करके तुड़पाई के लिए बना लेंगे। तो यहाँ पे हमने इस फैब्रिक को कट कर लिया। बाकी बचे हुए फैब्रिक में भी हम जो है फ्रंट का पल्ला निकाल लेंगे। फ्रंट पल्ले में भी जब भी आप Cutting करेंगे तो आपको जो है नीचे से थोड़ा सा बड़ा रखना है। जैसे कि आपने बैक पार्ट में बड़ा रखा था वैसे ही जो है आपको इसमें भी थोड़ा सा बड़ा रखना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारा ये पार्ट भी कटिंग हो गया है। तो फ्रंट और बैक हमने यहाँ पे कट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, स्लीव्स कट करेंगे। तो स्लीव्स के लिए मैंने अलग से लाइनिंग लिया था, ये देखिए इसको हमने अलग से लिया है। तो अब हम इस लाइनिंग को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अब हमें अपनी चौड़ाई देख लेनी है, हमें कितनी चौड़ाई लेनी है। ये देखिए यहाँ पे नौ इंच चौड़ाई है, हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा चौड़ाई चाहिए होगा। नौ इंच चौड़ाई में थोड़ा सा हमको प्रॉब्लम होगी तो हमें जो है इसमें एक्स्ट्रा जोड़ना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स हम कपड़े को जो है ना इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं। यहाँ से हम इस तरह से फोल्ड करेंगे चार फोल्ड में। अब जो हमें स्लीव्स की लेंथ रखनी है, पहले वो हम लेंथ निकाल लेंगे। हमें लेंथ रखनी है तैयार दस इंच, तो एक इंच हम आधे इंच नीचे आधे इंच ऊपर के लिए ग्यारह इंच पर निशान लगाएंगे और ग्यारह इंच पर जो है हमको इसे कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने ग्यारह इंच पे इसको कट कर लिया है। अब क्योंकि इसकी चौड़ाई कम है तो हम यहाँ पे ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इसको हम यहाँ पे जोड़ करके इसकी चौड़ाई को बढ़ा लेंगे। इस तरीके से हम जो है इसको जोड़ लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दोनों साइड हमने जोड़ लगा लिया है। अब हम इसे चार फोल्ड कर लेते हैं। अब हमको जितनी चौड़ाई चाहिए उतनी चौड़ाई हमको आराम से मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम लेंथ हमने आपको बता दिया था, लेंथ हमने लिया है ग्यारह इंच, चौड़ाई हमको लेनी है वो लेनी है लगभग साढ़े नौ इंच। तो इस तरीके से साढ़े नौ इंच पे हमने पहले कट कर लिया। गहराई हम यहाँ पे दे रहे हैं तीन इंच की। उसके बाद आपको जो है नॉर्मली जो है सिंपल गोल में इसको मिला देना है। अब हम यहाँ पे मोहरी बना लेते हैं। तो मोहरी हमारी अगर छः इंच पे फिटिंग है तो हम दो से ढाई इंच मार्जिन ले लेते हैं और इसे मिला देते हैं। तो ये हमारी जो है स्लीव्स तैयार है, इसको हम कट कर लेंगे। इसके बाद हमें इसमें छटाई करनी होती है। तो छटाई करने के लिए जो हमारा सेंटर है, सेंटर से एक इंच नीचे हमको एक मार्किंग करनी है। मार्जिन के लिए हमने जो लिया था दो इंच से ढाई इंच, वहाँ पे आपको मार्किंग कर लेना है। गहराई हम यहाँ पे एक इंच मार्किंग करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ भी थोड़ा सा ध्यान देना होता है हमको, हमारी जो गहराई है वो थोड़ी नीचे की तरफ ही होनी चाहिए, तो इसलिए हमको इस तरीके से मिलाना है इसको ऐसे। अब हम इसको कट कर लेते हैं।
तो ये हमारी जो है स्लीव्स की Cutting हो गई। अब हमें क्या करना है, इस कपड़े को हम अपने मेन कपड़े कपड़े के ऊपर रख के Cutting कर लेंगे। हमारा मेन कपड़ा जो है वो ये है, तो इसके बॉर्डर पे हमें इसको रखना है इस तरीके से। अब जितना आपको सिलाई लगानी है, जैसे आपका ये बॉर्डर का किनारी है तो आपको आधी इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा प्लेन है। तो इस तरीके से आप जो है आधी इंच एक्स्ट्रा पे निशान लगा लीजिए। इसके बाद आपको जो है इसको इसके ऊपर रखना है बराबर में इस तरीके से, और इसे कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दोनों स्लीव्स हमने यहाँ पे कट कर ली है। तो इस स्लीव्स को हम स्टिच कर लेते हैं। अब मैं आपको जो है इसकी पूरी स्टिचिंग दिखा देती हूँ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है हमने बाजू को Cutting कर लिया था। अब इसको स्टिच कैसे करते हैं, ये देखिए बाजू का हमारा सीधा हिस्सा है और इसके ऊपर हम लाइनिंग को अपने उल्टा करके इस तरह से रखेंगे और जो हमारी किनारी है, जो हमने डिज़ाइन दिखाई दे रहा है, उसकी किनारी पर हमको इस तरह से सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अस्तर को हम अंदर की साइड पलट देंगे। ये देखिए इस तरह से अस्तर को हम अंदर की साइड पलट के बिल्कुल किनारी पर एक और सिलाई लगाएंगे। इससे क्या होगा कि ये जो है हमारा बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा। तो इस तरह से हमको जो है इसको ब्लाउज की दोनों स्लीव्स को तैयार कर लेना है। यहाँ पे हमारी ये स्लीव तैयार हो गई है। इसी तरीके से हम दोनों स्लीव्स तैयार कर लेंगे। देखिए हमने दोनों स्लीव्स को तैयार कर लिया। अब हम यहाँ पे फ्रंट पार्ट तैयार कर लेते हैं। तो फ्रंट पार्ट के लिए हम सबसे पहले जो हमारा मेन कपड़ा है उस पर अस्तर को रखेंगे और उसके बाद हमको क्या करना है, इसको चारों ओर से स्टिच कर लेना है। बराबर में अगर आप चारों ओर से सिलाई लगा देंगे तो आपका कपड़ा जो है प्लेट्स लगाते टाइम इधर उधर खिसकता नहीं है, काफ़ी अच्छे से जो है वो सेट हो जाता है। तो यहाँ पे हम जो है पहले नीचे की साइड और बगल साइड में दोनों साइड इस तरह से कच्ची सिलाई लगा देते हैं। यहाँ पे सिलाई लगने के बाद जो है ये पल्ला हमारा इस तरह से तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से हमको दोनों पल्ले तैयार कर लेने हैं। इसमें हम प्लेट्स के निशान लगा लेंगे। यहाँ देखिए साढ़े तीन इंच पर हम पहला प्लेट लगाते हैं गले के बाद। उसके बाद साढ़े तीन इंच पर ही हम जो है इसको मार्क करेंगे। दो इंच का जो है हम इस तरह से निशान नीचे की तरफ लेंगे, फिर दो इंच का निशान हम लगा लेंगे जो कि साइड में हमारे जाएगा यहाँ से इस तरीके से, और फिर हम दो इंच का एक निशान लेंगे जो हमारे आर्म होल में जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने चारों प्लेट्स के निशान को लगा लिया है। दूसरे पल्ले को इसके ऊपर रख के हम जो है थोड़ा सा थपथपा देंगे, जिससे कि ये निशान हमारे दूसरे पल्ले पे भी आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप जो है दूसरे पल्ले पे भी हमारे निशान छप गया है, जिसको हमने है इस तरह से लगा लेना है।
अब इनको हम स्टिच कर लेते हैं। तो स्टिच करने के लिए हमें क्या करना है, नीचे की तरफ से थोड़ा सा चौड़ा लेकर के सिलाई लगाते जाना है। यहाँ पे सारी प्लेट्स को हम इसी तरीके से स्टिच कर लेंगे। तो हम एक एक करके जो है सारे प्लेट्स को इस तरह से स्टिच करना है। फ्रेंड्स, प्लेट बनाने में भी आपको थोड़ा ध्यान देना होता है, क्योंकि प्लेट्स अगर आपके अच्छे से सेट नहीं होती हैं तो ब्लाउज की फिटिंग अच्छे से नहीं आएगी। तो प्लेट्स हमेशा जो है नीचे की तरफ चौड़ा और ऊपर की तरफ बिल्कुल बारीक पतला निकालते हुए आपको स्टिच करना चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे हमने प्लेट लगा लिया है। अब ये हमारा एक साइड का पल्ला तैयार हो गया। दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से स्टिच कर लिए, दोनों पल्ले हमारे तैयार हो गए। अब हमें राइट साइड वाले पल्ले पे जो है पट्टी लगानी है और लेफ्ट साइड वाले पल्ले पे दो पट्टी लगेगी। ये हमारी पट्टी लगेगी एक फैब्रिक की और एक लाइनिंग की। तो ये देखिए राइट साइड वाले पे हम जो है फैब्रिक अरे सॉरी लाइनिंग की पट्टी लगाएंगे और लेफ्ट साइड वाले पे हम फैब्रिक की पट्टी लगाएंगे। तो हम इसको इस तरीके से लगाते हैं। लाइनिंग को ऊपर से रखना है और सिलाई लगा लेनी है। ये हम राइट साइड लगाते हैं, इस पे हमें हुक लगाना होता है। तो ये ध्यान दीजिएगा कि ये पल्ला आपका राइट साइड आएगा। अब यहाँ पे हमको ऊपर से सिलाई लगानी है बैठा करके, ताकि जो है पट्टी अच्छे से सेट हो जाए। अंदर की तरफ फोल्ड करके और इसको पूरा अंदर फोल्ड करके सिलाई लगा देना है। यहाँ पे आपको कच्ची सिलाई लगानी है क्योंकि ये जो है हमारी तोड़पाई होती है। तो तोड़पाई के बाद हम इस सिलाई को निकाल देते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको सिलाई लगा लिया। अब हम दूसरी साइड ले लेते हैं, लेफ्ट साइड। यहाँ पे हम कपड़े की पट्टी लगाएंगे। हमने मेन कपड़े को उल्टा रखना है। उसके बाद हम एक कपड़ा लेंगे और इसको हम इसको नीचे की तरफ से स्टिच करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो देख के स्टिच करेंगे तो आपका ब्लाउज बिल्कुल अच्छे से बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह हम इसको बढ़ाव पट्टी की तरह बनाते हुए जिस सिलाई को हमने पहले लगाया था उसी सिलाई पे इस पट्टी को दोबारा सिलना है। अब ये पट्टी हमारी बाहर की तरफ निकल के तैयार होगी। इस पट्टी पे हम बनाते हैं आई। तो यहाँ पे हमारी ये पट्टी तैयार हो गई है। अब हम बैक पार्ट तैयार कर लेंगे। तो बैक पार्ट के लिए ये देखिए बैक वाला पार्ट जो हमारा है इसको भी हमें इस तरीके से रखना है उल्टा, उसके ऊपर लाइनिंग रख के हमको जो है इस तरह से सीधा कर लेना है। उसके बाद हम पहले गले के ऊपर कच्ची सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा गला जो है वो अच्छे से सेट रहे। तो केयरफुली आपको जो है इसको सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो मैंने कपड़ा लिया है वो मैंने बड़ा कट किया था। तो ये आपको इसी में पता चलेगा कि मैंने इसको बड़ा क्यों कट किया था। ये देखिए इस तरह से हमने जो है पहले गले को सेट कर लेना है। नीचे से आपको पहले सेट नहीं करना है, कभी भी गले को सेट करना है ताकि जो है कपड़ा नीचे से हमारा बड़ा है। अब हमको क्या अस्तर के ऊपर इसको इस तरह से लगा के और किनारी से अस्तर को भी अटैच कर देना है ताकि हमारा कपड़ा एकदम फिक्स हो जाए। तो यहाँ पे हम अटैच करके सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से बैक पार्ट हमारा अटैच हो गया। अब यहाँ पे हम दो प्लेट्स लगाएंगे। तो ये देखिए कंधे के ठीक सेंटर में आपको जो है प्लेट लगानी है। ये देखिए ठीक सेंटर आपका जो आ रहा है, यहाँ पे आपको जो है प्लेट लगानी है। लगभग पाँच से साढ़े पाँच छः इंच तक आपको प्लेट लगानी होती है। तो यहाँ देखिए बड़ा है कपड़ा, इसलिए मैंने थोड़ा सा बड़ा प्लेट लगाया है क्योंकि कपड़ा हमने एक्स्ट्रा लिया हुआ है। तो इसको अब हम इस तरह से सिलेंगे, नीचे से थोड़ा सीधा लाते हुए फिर ट्रायंगल से निकालना है, यानी कॉर्नर बनाते हुए निकालना है इसको। ये देखिए इस तरह से सिलते हुए लाना है और बिल्कुल किनारी इस तरह से सिलते हुए निकाल देना है। अब यहाँ पे हमारा जो है दोनों साइड का प्लेट तैयार हो गया है। अब हम इसको अटैच करेंगे अपने फ्रंट पल्ले के साथ। तो यहाँ पे देखिए फ्रंट पल्ला जो है कंधे से कंधे को मिला के हमको सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हम यहाँ पे एक साइड का कंधा जोड़ लेंगे, दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से कंधे को जोड़ लेंगे। फ्रेंड्स आई होप कि आपको मेरी वीडियो समझ में आती हैं और आप जो है अच्छे से बना लेते हैं ब्लाउज़। तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आपने मेरी वीडियो देख के ब्लाउज़ बनाया तो। और अगर अच्छी लगे वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे अब हम गले के लिए गले की पट्टी तैयार करेंगे। तो ये देखिए जो हमारा गला है, इसके लिए हमने उरेब पट्टी लिया है जिसको हम डबल फोल्ड करके इस तरह से जोड़ना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम गले के किनारे पकड़ते हुए और इसको सिलाई लगा लेंगे। तिरछी पट्टी यूज़ करते हैं। तिरछी पट्टी हमारे गले को बहुत ही अच्छे से सेट कर देती है, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, क्योंकि तिरछी पट्टी जो होती है वो स्ट्रेचेबल हो जाती है, तो वो घुमाव के साथ साथ अच्छे से सेट हो जाती है। अब क्योंकि हमने यहाँ पे वी नेक कट किया था तो यहाँ पे आपको जो है पट्टी को मोड़ना है। यहाँ पे थोड़ा सा कॉर्नर एक प्लेट देते हुए आप मोड़ेंगे और उसके बाद वहाँ पे कॉर्नर आपको बनानी है। इस तरह से आप जो है घुमा दीजिए पट्टी को। यहाँ पे देखिए इस तरह से बहुत आसानी से जो है पट्टी हमारी घूम जाती है और काफ़ी अच्छे से हमारे गले पे ये पट्टी सेट हो जाएगी। तो इस तरह से पहले हम सिंगल सिलाई लगाएंगे।
अब आगे की साइड जहाँ हमने घटाव पट्टी दिया है वहाँ पे हम थोड़ा सा जो है इसको अंदर गहराई में लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल हल्का सा गहराई लेना है क्योंकि इधर की साइड जो है गला थोड़ा सा छोटा हो जाता है पट्टी लगाने से। तो यहाँ देखिए इस तरह हमने कर लिया। अब इसको हम छटाई कर देंगे। थोड़ा सा हमने गहराई लिया जिसको हम छटाई कर रहे हैं, और एक्स्ट्रा जो भी कट कपड़े का जो बाहर आ रहा है पीस उसको भी हम छटाई कर लेंगे। कॉर्नर पे कट लगा लिया और ये देखिए यहाँ से हम बराबर कर लेंगे ताकि जो है जब हम पट्टी को फोल्ड करें तो हमारा जो है कपड़ा बाहर ना निकले। हमने इसको छाट के बराबर कर देना है। ये देखिए हमने छटाई करके बराबर कर लिया। अब हमारा ये जो पट्टी है ये हमें अंदर फोल्ड करना है ऐसे, और इसको हम अंदर फोल्ड कर लेंगे पूरी तरह से। यहाँ पे जो मैं सिलाई लगा रही हूँ ये सिलाई कच्ची सिलाई है, आप जो है इसको तुड़पाई करने के बाद निकाल देंगे। यहाँ पे क्योंकि नेक लाइन है, यहाँ तुड़पाई होती है तभी फिनिशिंग अच्छी आती है। तो हम इसको इस तरह से फोल्ड करके और सिलाई लगा लेते हैं। पूरे गले पे हमको जो है इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। ये देखिए बैठाते हुए एंड में भी जो हमने पट्टी को थोड़ा बड़ा रखा था उसे हम अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करके और फिर सिल के निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारी जो है गले की पट्टी देखिए तैयार हो गई। गला हमारा इस तरह से तैयार हो गया। देखिए काफ़ी अच्छे से हमारा गला बैठा हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हमें क्या करना है, इसको सीधा करना है। सीधे की साइड हम बिल्कुल थोड़ा सा कपड़ा पकड़ के और सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई मैं इसलिए लगाती हूँ ताकि जो है जब हम फिटिंग लगाएं तो हमें इंटरलॉक नहीं करना पड़े और हमारी जो सिलाई है वो फिनिशिंग के साथ है। तो ये देखिए हमने एक्स्ट्रा कपड़ा बिल्कुल ज़रा सा सिलाई लगाना है पकड़ के, और उसको दोनों साइड से हमको सिलाई लगा के और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको छटाई करके बाहर निकल जाएगा वो। तो इस तरह से हमने देखिए यहाँ पे भी सिलाई लगा लिया। अब यहाँ पे हमने जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा उबड़ खाबड़ जो भी था उसको हमने बराबर कर लिया। अब यहाँ देखिए नीचे की साइड हम आ गए। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने लिया था उसको हमें ऐसे फोल्ड कर लेना है। ये हम तुड़पाई के लिए करते हैं इस तरह से। फ्रेंड्स इसका एक फ़ायदा होता है, अगर इन फ्यूचर अगर आपको और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं और आपको ब्लाउज को जो है लूज़ करना पड़े या ब्लाउज की लेंथ बढ़ानी पड़े तो आपके पास जो है ऑप्शन रहे, आप इसको ओपन करके अलग से पट्टी अटैच करके इसको लंबा कर सकते हैं। तो इसी वजह से जो है मेन फैब्रिक मैंने थोड़ा सा बड़ा लिया था, क्योंकि लेडीज़ में काफ़ी प्रॉब्लम होती है ये कि लूज़ टाइट करने वाला, कभी वो मोटी होती हैं कभी वो पतली होती हैं, तो इस वजह से मैं जो है ऑप्शन रखती हूँ।
तो ये इस तरह से देखिए अब हमने इसको तैयार कर लिया, नीचे से भी हमने फोल्ड कर लिया। अब हम यहाँ पे जो है फिटिंग लगाएंगे, तो जिसको हम इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं और फिटिंग का निशान हम यहाँ पे लगा लेंगे। 41 साइज़ का ये ब्लाउज है तो 41 का 1/4 करके हम यहाँ पे नाप के दोनों साइड फिटिंग का निशान लगा लेंगे और कमर का भी 1/4 करके नाप के हम यहाँ निशान लगाएंगे। तो देखिए हमने निशान लगाया है, यहाँ देखिए ये हमने सवा दस इंच पर निशान लगाया है और नीचे के साइड आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने 9 इंच पे निशान लगाया है। तो इस तरीके से हम जो है यहाँ पे फिटिंग लगा लेते हैं। अब यहाँ पे दो सिलाई हम लगाते हैं, एक सिलाई तो बिल्कुल फिटिंग पर हम लगाएंगे और जो दूसरी सिलाई है वो थोड़ा सा हम बाहर की साइड निकाल के लगाएंगे एक पैर की। डबल सिलाई कभी भी लगानी चाहिए क्योंकि कभी भी इमरजेंसी आपको जो है, अ, लूज टाइट करना पड़ सकता है, इसलिए हमेशा जो है प्रॉपर एक ही सिलाई नहीं रखना चाहिए। तो ये देखिए हमने दो सिलाई यहाँ भी लगा लिया, दोनों साइड हमको इसी तरीके से दो सिलाई लगा लेनी है। दोनों साइड हमने यहाँ पे दो सिलाई लगा ली है। अब हम स्लीव्स अटैच करेंगे इसके साथ। ये देखिए हमारा ब्लाउज लगभग कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पे स्लीव्स अटैच करेंगे। तो स्लीव्स अटैच करने के लिए हम यहाँ पे स्लीव्स को लेंगे, इसको हमें फोल्ड करना है और जो हमारी फिटिंग है वहाँ पे हम निशान लगाएंगे। तो हमारी फिटिंग जो है वो छः इंच, साढ़े पाँच से छः इंच तक है, तो हमने यहाँ पे निशान लगा लेना है। और उसके बाद हम आर्म होल को इस तरह से पकड़ के यहाँ पे भी निशान लगा लेंगे। इसको मिला लेते हैं और फिर हम इस पे सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पे भी हम दो सिलाई लगाएंगे क्योंकि, अ, इसमें भी हमको एक्स्ट्रा कभी भी लूज टाइट करना पड़ सकता है, इसलिए हमको जो है दो सिलाई का ऑप्शन ज़रूर रखना चाहिए। तो हमने यहाँ पे दो सिलाई लगा लिया। दोनों स्लीव्स हम इसी तरीके से तैयार करेंगे। दोनों स्लीव्स को हम सिलाई लगा के तैयार करके सीधा कर लेते हैं। ये देखिए ये हमारी स्लीव्स हैं, दोनों स्लीव्स हमारी तैयार हो गई। अब हम इसे अटैच करेंगे। तो ये देखिए ये जो छटाई वाला पोर्शन है ये हमारा आगे की साइड आएगा, ये देखिए यहाँ पर। तो अब हमें इसको इसके अंदर इस तरह से, यहाँ देख रहे हैं आप, इसको इसके अंदर कर देना है। दोनों छटाई वाले को आगे से हमको पकड़ लेना है, बिल्कुल कॉर्नर से कॉर्नर इस तरह से मिलाना है और आपको जो है यहाँ पर सिलाई लगानी है। ऐसे देखिए अब इसको जोड़ देना है।
गोल में जोड़ना है, आपको किसी भी कपड़े को खींचना नहीं है, थोड़ा भी बिल्कुल बराबर पकड़ते हुए जोड़ते जाना है। कॉर्नर पे आपको जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको फोल्ड कर देना है ट्रायंगल में। जो भी स्लीव्स का कपड़ा है आपको उसे भी फोल्ड कर देना है। और इस तरीके से देखिए हमने स्टिच करके निकाल लिया। अब यहाँ देख सकते हैं आप जो हमारी बाजू है काफ़ी अच्छे से सेट हो गई है। देखिए हमने बाजू को अच्छे से जोड़ लिया है। और इधर की साइड से भी देख सकते हैं आप, कॉर्नर पे भी ये देखिए सिलाई से सिलाई मिल गई। इसी तरीके से जो है दूसरी साइड की भी बाजू को हम अटैच कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने बाजू को अटैच कर लिया। अब हम नीचे के साइड थोड़ा सा डिज़ाइन बनाएंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है कपड़ा, चौकोर कपड़ा ले रखे हैं। इसको अब हम बनाएंगे बो। तो उसको देखिए आपको यहाँ से पहले साइडों से सिल देना है इस तरह से। इसके बाद जो है आपको इसको सीधा कर देना है। यहाँ पे हम बो बना रहे हैं तो आपको जो है सीधा करके थोड़ा सा अंदर फोल्ड करके एक और सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, बो बनाने के भी कई सारे तरीके हैं, तो मैं यहाँ पे क्योंकि कपड़ा जितना बचा था उसमें ही हमें बनाना था तो इसलिए मैं इस तरीके से आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पे हमने चौकोर तैयार कर लिया। अब हम इसको इस तरह से प्लेट्स लगा लेंगे और ये देखिए ये बो हमारा तैयार हो गया। इसको हम मशीन से पहले सेट कर देते हैं थोड़ा सा सिलाई लगा के। आप चाहें तो सुई धागे से भी कर सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे हमने पट्टी कट किया है, कुछ इस तरीके से हमने ये पट्टी कट की है। इसे ये देखिए यहाँ से एक तरफ से चौड़ा और दूसरी तरफ पतला जाते हुए हमने इस पट्टी को कट किया है। अब हम इसको सिल देते हैं साइडों से। पतला सिलते हुए आपको निकाल लेना है, ज़्यादा चौड़ा आपको नहीं स्टिच करना है। अब इस तरीके से आपको जो है अब इसको सीधा कर देना है। ये पट्टी भी आप अपनी चॉइस के हिसाब से रख सकते हैं। आप चाहें तो स्ट्रेट चौकोर पट्टी भी बना सकते हैं और चाहें तो आप ट्रायंगल वाली पट्टी भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ट्रायंगल वाली पट्टी बनाई है। अब यहाँ देखिए ये जो पट्टी है हमारी कुछ इस तरीके से तैयार होती है। ये देखिए इसी तरीके से दोनों पट्टियों को हमें तैयार करके आयरन करके सेट कर देना है। ये देखिए इस तरह से हमारी पट्टी बन गई। अब हम इसको आपस में जोड़ लेते हैं पहले। अब हम अपने बो के ऊपर इसको सेट कर लेंगे। ये हमारा बो है, इसके ऊपर हमें जो है इसे अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए इस तरह से।
अब आप इसको सुई धागे की हेल्प से जो है यहाँ पे नथी कर सकते हैं। नथी करने के बाद ये इधर उधर खिसकेगा नहीं, तो ये बो हमारा जो है तैयार हो जाएगा। ये देखिए बो हमारा तैयार हो गया है। अब हम अपने ब्लाउज के बैक नेक पे इसको सेट करेंगे ताकि हमारे ब्लाउज को और अच्छा कंट्रास्ट मिल सके। तो यहाँ देखिए इसको हम यहाँ पे इस तरीके से सेट कर लेंगे और पीछे से नथी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमारे ये ब्लाउज़ कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आपको ये Blouse Design अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको रेगुलरली ब्लाउज़ के वीडियोस और ड्रेसेस के वीडियोस अपलोड करती रहती हूँ। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।